नमस्कार दोस्तों, zaika special में एक बार फिर से स्वागत है एक नई रेसिपी के साथ में। तो आज लेके आई हूँ मैं मकर संक्रांति special तिल की लड्डू की रेसिपी, जिसे बनाना ना बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट होता है। तो स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो यहाँ पे हमने ना एक कटोरी ना वाइट वाली तिल लिया है जो बिना पॉलिश वाली होती है। 200 ग्राम के आसपास हमने तिल का इस्तेमाल किया, 200 से कम हमने ना चक्की वाली गुड़ का इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो बराबर मात्रा में भी इसे ले सकते हो। और यहाँ पे इसे हमने पैन में डालकर इसे रोस्ट कर लेना है। तो इसी तरह से ना चलाते हुए इसे रोस्ट कीजिए ना तो ये बहुत जल्दी ना जलने लगता है। तो देख सकते हैं हल्का सा ना गोल्डन कलर आने लगा है। तो ये बिल्कुल भी ना रोस्ट हो चुका है, बहुत अच्छी सी खुशबू भी आने लगती है। और हमने उसे निकाल लिया है और फिर इसे ना गुड़ को हमने ना डाल लिया है। थोड़े से पानी को ऐड कर लेंगे कि ताकि गुड़ जो है अच्छे से मेल्ट हो जाए। और फिर इस तरह से चलाते हुए इसे भी चाशनी हम तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से चलाते हुए ही करना, नहीं तो ये भी ना बहुत जल्दी चिपकने लगता है। तो मीडियम फ्लेम पे ही इसे आप आराम से, फ्लेम का ध्यान रखना ना बहुत ज़रूरी होता है जब आप चाशनी बनाते हो। तो मीडियम फ्लेम पे ही इसे आप बनाइए। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से गुड़ जो है ना वो पूरा मेल्ट हो गया, फेन फेन ऐसा होने लगा है। और इस तरह से इसे चलाते हुए रहेंगे हम। तो काफ़ी हद तक ना ये देख सकते हैं चाशनी जो ये तैयार हो रहा है। तो इसे हम चेक कर लेंगे। तो चेक करना भी ना बहुत आसान है। तो थोड़े से नॉर्मल पानी में हम इसे डालकर और फिर इसे ना हाथों की मदद से फिर हम इसमें चेक कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं इसे एक तरह से ये काफ़ी अच्छे से ये इकट्ठा हो रहा है। तो अभी ये थोड़ी सी ना चिपचिपी ऐसी है, तो इसे थोड़े से हम ना और भी पकाएंगे। और इसे ना हल्का करने के लिए ना एक बिल्कुल सीक्रेट तरीका है जो हलवाई इस्तेमाल करते हैं, तो हम वो भी इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं। तो थोड़े से और भी हम चाशनी को तैयार करेंगे। तो इस तरह से देख सकते हैं थोड़ा सा चिपचिपा और इकट्ठा ये इस तरह से हो जा रहा है। तो बिल्कुल हमें ना जैसे हम पट्टी बनाते हैं उस तरह से चाशनी नहीं चाहिए। तो यहाँ पे हमने ना इलायची पाउडर और ना बेकिंग सोडा का इस्तेमाल किया है डालकर, और मतलब दो पिंच ना हमने मतलब बेकिंग सोडा का इस्तेमाल किया है और डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं गुड़ जो है बिल्कुल ना हल्का हो गया है, एकदम हल्का फ्लफ़ी हो जाता है एकदम बिल्कुल। और तिल को इसमें रोस्ट किए हुए तिल को हम इसमें डाल लेंगे। डालकर और फिर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्लेम को अभी भी हमने ऑन रखा है। थोड़े से मिक्स करने के बाद ना फ्लेम को हम बंद कर देंगे, क्योंकि इस तरह से ना चाशनी ना बिल्कुल परफेक्ट तैयार है। तो जैसा कि देख सकते थे ना कि थोड़े समय पकाने के बाद फिर इसमें बेकिंग सोडा और इलायची पाउडर डालें, जिससे स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है इलायची पाउडर डालने से लड्डू में। और इस तरह से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है और ठंडा करते हुए इसे अच्छे से मिक्स करते हुए यहाँ पे हम फिर इसकी लड्डू तैयार कर लेंगे। तो पैन अभी भी गर्म है। अगर ना लड्डू बांधते समय में ना पैन अगर थोड़ा सा ठंडा हो जाता है या कड़ा होने लगता है तो आप इसे दोबारा से इसे गर्म करके और फिर इसे लड्डू बांध सकते हो।
हाथों में पानी लगाकर और फिर हम इस तरह से लड्डू की शेप देते हुए इसे लड्डू तैयार कर लेंगे। बहुत आसानी से झटपट से लड्डू बनकर तैयार होता है, बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है लड्डू बनने में और तुरंत तैयार हो जाता है। तो जैसा कि मैं बताई थी ना कि लड्डू बांधते समय अगर ये ठंडा हो जाता है तो थोड़ा सा आप गर्म भी इसे कर सकते हो। तो आज की रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि नई रेसिपी की नोटिफिकेशन ना आप तक सबसे पहले पहुंच सके। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ मेरी रेसिपी को शेयर कीजिए। तो इसी तरह से सारे लड्डू को हम तैयार कर लेंगे। और इस बार मकर संक्रांति में आप या सर्दियों में ना इस तरह से आराम से इसे बनाकर तैयार कर सकते हो जब भी मन करे तो खाने का। और बच्चे हो या बड़े सभी लोग बहुत ही पसंद करते हैं इस लड्डू को। तो इस तरह से हमने सारे लड्डुओं को तैयार कर लिया है और वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। तो ये देख सकते हैं सारे लड्डू हमने तैयार कर लिए, इसे हमने सर्व भी कर लिया है और एक तोड़ के भी मैं दिखाती हूँ। तो अंदर से ना एकदम सॉफ्ट होता है और ऊपर से क्रिस्पी होता है। तो ये देख सकते हैं। तब तक के लिए इसे ट्राई करें, फिर से मिलती हूँ। Thank you, bye bye.